एका परिवारह यह बिद्लिंग लखार बिद्लिंग लखार का प्रार्थना इच्छा चाहिए इस अर्थ में पढ़ना चाहिए इसका भी प्रत्य लगता है ते एत एताम एयूह एह एतम एत एयम एव एम सह जैसे पठ दातु है इत लगाएंगे सह पठेत तोव पठेताम ते पठेयूह तवं पठेह यूबाम पठेतम यूयम पठेत अहम एयम पठेयम ईस तरह से ये रूप चलता है जिस धातू में हम लगाएंगे लिख धातू है लिखेत लिखेताम लिखेयू हूँ लिखे लिखेतम लिखेत लिखेम लिखेव लिखेम इस तरह से इसके रूप चलता है हिंदी में अर्थ होता है चाहिए सह पठेट उसे पढ़ना चाहिए तव पठेताम उन दोनों को पढ़ना चाहिए ते पठेयु, उन सब को पढ़ना चाहिए, तुम पठे, तुम को पढ़ना चाहिए, युवाम पठेतम, तुम दोनों को पढ़ना चाहिए, युयम पठेत, तुम सब को पढ़ना चाहिए, अहम पठेयम, मुझे पढ़ना चाहिए, आवाम पठेव, हम दोनों को पढ़ना चा वयम पठेम हम सब को पढ़ना चाहिए एकस्विन ग्रिहे पितामह पितामही तयो चो पोत्रह चो तिस्थन्ति एक घर में पितामह पितामही और उनके तीन पोते बैठे हैं ते परस्परम बारता लापम कुर्वन्ति वे आपस में बात्चित कर रहे हैं अभिशेक पितामही प्रणमामी ए दादी आपको प्रणाम है या मैं आपको प्रणाम करता हूं पितामही चिरम जीवा यानि बहुत दिनों तक जियो तुम कुत्रक अच्छ तुम कहां गये थे किम तुम भोजनम खा दिश्यसी क्या तुम खाना खाऊगे अभिशेक, नो न, अहम भोजनम नो खा दिश्यामी, नहीं नहीं मैं खाना नहीं खाऊंगा अध्यतु अहम विपनो मेकडोनल्ड इती नामने भोजनाले बर्गरम और खादाम आज तो मैं दुकान में मेकडोनल्ड इस नाम की भोजनाले में बर्गर खाया था पिताम तत्र तत्र संपूर्णम भोजनम नास्ति वह संपूर्ण यानि पूर्ण भोजन नहीं है बरगर जो है वह क्या है पूर्ण भोजन नहीं है तुम्हें पौस्टिक भोजनम खादे तुम्हें पौस्टिक भोजन खाना चाहिए किम तुम प्राता दुगधम अपिवा क्या तुमने सुबह दूध पिया था अब इसे एक दुगधम तु महियम नोर हो चते दूध तो मुझे अच्छा नहीं रगता यहां देखो रुचधातु है अच्छा लगना उसमें जिसे अच्छा लगता है उसमें चतूर्थी विव तु महियम नो रोजते दूध मुझे अच्छी नहीं लगती है पिता मही यह था उपपर विभक्ति का पिता मही वयम दुगधम अबस्यम पिवें हमें दूध अबस्य पीना चाहिए यह ता क्योंकि इदम अस्माकम सरीराय स्वास्थ प्रदम्भवती यह हमारे सरीर के लि लिए तो यह बहुत जरूरी है यूस्माकम सरीरम हरस्थम पृष्टम श्वास्थम चभवेत तुमारा सरीर हरस्थ पृष्थच और ईना स्वष्थच होना चाहिए अभिनआज कंब माम मित्रम तु बलष्टा हर्ष्थी मेरे मित्र तो बलिष्ट है सः प्राता कालय भ्र स्वास्त के लिए हितकर होता है युवाम अपिभ्रह्मनाय हम सब को भी घूमने के लिए जाना चाहिए और क्या करना चाहिए ब्यायाम करना चाहिए मैं तो भ्यायाम करता हूँ प्रत मुझे पढ़ना अच्छा नहीं लगता पिता मैं पठनम पढ़ाय भी जरूरी है इसमें है पौश्टिकम की दृषम अभ्यास वाले में स्वास्थाय कस्मे विपणिम कुत्र इस तरह से इसके रूप चलते हैं किम शब्द के रूप से हम प प्रस निर्मान में यहां पर दिया हुआ था उपर मंजुषाय में दिया हुआ है एक्जाम में दिया भी सकता है नहीं भी दे सकता है तो की दृषम किस प्रकार के स्वास्थाय कस्मे यह रूप इसके अलग-अलग जगह के लिए कुत्र लगाते हैं अब हैं उचित मंजु पुदम कि मर्थम पिवें तो स्वास्ताय स्वास्ति के लिए प्राता भ्रह्मनम स्वास्ताय कि दृषम भवति तो हितकरम भवति पठनम कि मर्थम आवस्यकम तो पठनम ज्ञानाय आवस्यकम अभिनवा कि मर्थम वही गता है अभिनवा क्रीडितु खेलने के लिए बाहर गया क्रिडिनेन शरीरं की द्रिशं भवती बलिष्ठम भवती क्रिडिनेन शरीरं बलिष्ठम भवती यानि बलवान होता है अब है उसके बाद प्रस्ने निर्दिष्ट लकारे परिवर्तनम कुरूत निर्दिष्ट लकार में परिवर्तन कीजिए ते ब्रह्मनाय क्या होगा बही गच्छे यू लटलकार में तो गच्छे यू है तो ते गच्छेत गच्छेताम गच्छे यू प्रत्मा काबवचन है तो गच्छती गच्छता गच्छनती ठीक है फिर है रमेशह महेशह चालेखम लिखेताम तो क्या हो जाए और क्या हो जाएगा लंग में और लिखत और लिखताम और लिखताम हो जाएगा यू जम वही गत्वा क्रीडेत लट लकार में तो क्रीडत होगा यू आम आदे पाठम अस्मरेत तो लोट लकार है तो तू ताम अन्तू आ तम तो अस्मरतम वयम खलानी शाकानी चा खादेम लिख लकार है तो खादिश्याम वयम के साथ क्या होगा खादिश्याम अब है ब पिदलिंग लकार से भरना है जीम फलानी अवस्यम क्या होगा खादेत वयम सदा इस्वरम् तीन ओप्षन है एक होगा भजेम भजेव भजेम तो क्या होजागा भजेम तो प्राता-माता-पित्रोव क्या होजागा तो है दो तो क्या हो जाएगा नमेतम बाला क्रीडा छित्रे गत्वा क्या हो जाएगा खेलेत एक वचन है आवाम नित्यम व्यायामं कुरियाम कुरियाव तो कुरियाव हो जाएगा ठीक है अब है संस्कित वियन बाद हमें सदा सत्यर मधुर बोलना चाहिए वयम सदा सत्यम मधुरम च यहां यच्छ हो गया यच्छ में चतूर्थी होता इसलिए सर्वेभ्या बच्चों को बाहर खेलना चाहिए बाला वही क्रीरेयु हुँ अब उसके बाद है तुम सबको समाचार पत्र पढ़ना चाहिए तुम्हें ब्यर्थ नहीं बोलना चाहिए तो अम ब्यर्थम न वदे यह हो गया अब है अब्य मंजुशा में दिया हुआ है इससे लिखना है अब यहां देखो मानसी मानवी मनस्वी दो है तो दो के बीच में चो लगाते है और तो चो बिद्यालेयम गच्छत हा ग्रिस्मावकासे स्यूयम कुत्र अगच्छत ते अपी भोजनम नो खादंती अपी और न हो जाएगा यहां पे तिरे ग्रिहात डैस मागच घर के ना जाओ तो यानि कहां बाहर ना जाओ तो वही डैस तो हम किम करो सी अधुना मतला अभी तुम क्या कर रहे हो तो इस तरह से इसके प्रश्न हो जाते हैं और यह प्रश्न जो है आपको सारे कंप्लीट करना है लीग